मदबदेश सरकार के नर्बदा घाटी विकास और परेटन मंत्री सुरेंद सिंग भगेल धार पांचे जहां उन्होंने सरकेट हाउस पर जिले के आला अधिकारियों और कारिकरताओं से मलाकात कर चर्चा के जौरान पत्रकारों से चर्चा में मंत्री भगेल ने बताया कि दिसमर में होने वाले मांडू महुत्सो को इस बार अंतराष्टी सुरूब देने की तैयारी है मांडू उत्सों का आईजन इस बार परेटन विभाग कर रहा है और पहले जिस तरह मांडू उत्सों होता आया है उस आईजन से हटकर कुछ नए आईजन होगा मांडू उत्सों के लिए पूरे मांडू में एक अलग शहर बसाया जाएगा जिसमें हैरिटेज, कला, एडविंचर गेम्स और संस्कृति से जुड़े अनेको का रिक्रों मांडू की एक अलग पहचान बताने के लिए देश-प्रदेश के साथ साथ विश्व में भी प्रचार-प्रसार करने की योजना बनाए गई विदेश के बड़े मीडिया हाउसेस और विदेश के पत्रकारों को भी आमंतरित करने की योजना पर काम हो रहा है जिससे परेटर निस्थल मांडू को विश्व में पहचान मिले देखे एक साल की उपलब्दी जहबा चुलाओं में जन्ता ने इस पर शूप से कांग्रेस का साथ दे के बता दिया है कि मद्रप्रदेश में जो पंदरा सालों में नहीं हुआ है दस मने में हमारे रशद्दे कमलनाजी के सरकार ने क्या क्या कर दिया रेंड माफी मांग लीजिए बिजली बिल का मान लीजिए युवाओं के रोजगार की बात कर लीजिए इन्वेस्टर मीट इस तरह की इन्वेस्टर मीट मद्रप्रदेश में पहले कभी नहीं हुई है जिसमें जो इन्वेस्टमेंट करने के लिए मद्रप्रदेश में जो जोजनाए ग्रामीन शेत्र में मानी मुख्यमंत्री जी ने दी है, मेट्रो एक हमारी बहुत बरी उपलब्दी है, इस तरह की अंगिनत मद्यप्रदेश की सरकार की उपलब्दियां है, जो दस मैने में देखी है और आने वाले सालों में बहुत कुछ ऐसा विकास जमीनी इस जो अच्छे से जानते हैं, मांडो को पैचानते हैं, मांडो को अच्छे से दिखा सकते हैं, उनको भी हमारे साथ में लेंगे, उनके माध्यम से भी स्टेट में, क्योंकि इंदौर वाला पत्रकार अगर हमारा साथी बहुत हैं, जो इसको इतनी जानकारी नहीं रहती, जो गौर्दलबे परेटनेसल मांडू का नाम पहले ही हैरेटेस साइट के लिए यूनेसको में भेजा जा चुका है वेरो रिपोर्ट खबरबान नियूज धार